Class third Hindi का चौदहवा पाठ sabse achha pedh के प्रश्नोत्तर। पहला प्रश्न है, तीन, तीनों भाई किस मौसम में घर की तलाश में निकले? इसका उत्तर है, तीनों भाई गर्मी के गर्मी के मौसम में घर की तलाश में निकले। दूसरा प्रश्न है, तुम्हें कैसे पता चला? तो उत्तर इसका है कि इस मौसम में आम की चर्चा की गई है, जो कि गर्मी के मौसम का फल है। अतः हमने अंदाज़ा लगा लिया कि यह गर्मी के मौसम, गर्मी का मौसम है। तीसरा प्रश्न है, कौन सा महीना होगा? इसका उत्तर है, लगभग जुलाई का महीना होगा, क्योंकि इस मौ, इस सम, उस समय बारिश भी थी, बारिश भी हो रही थी और गर्मी भी थी। चौथा प्रश्न है, घर की तलाश पर निकलने से पहले वे कहाँ रहते होंगे? तो इसका उत्तर है, घर की तलाश में निकलने से पहले वह गुफा में या खाना बदोश की तरह कहीं भी कहीं भी रह रह रह, रह जाते होंगे। प्रश्न पांचवा, इन मौ, इन मौक़ों पर तुम किस पेड़ के पत्ते का इस्तेमाल करोगी? पहला है, मेहमान को खाना खिलाने के लिए। तो हमको बताना है कि मेहमान को खाना खिलाने के लिए हम कौन से पत्ते का इस्तेमाल करेंगे? तो मेहमान को खाना खिलाने के लिए हम केले का, केले के पत्तों का इस्तेमाल करेंगे। दूसरा है, बारिश में भीगते समय छाते की तरह किस चीज़ का उपयोग करेंगे? तो दूसरे का उत्तर है कि बारिश में भीगते समय हम छाते की तरह केले केले और पाम के पत्तों का इस्तेमाल करेंगे। तीसरा है, सीटी बजाने के लिए तुम किस चीज़, किस पत्ते का इस्तेमाल करोगे? तो सीटी बजाने के लिए हम आम के पत्ते का इस्तेमाल कर सकते हैं। रंग बनाने के लिए कौन से पत्ते का इस्तेमाल होगा? तो इसका उत्तर है टेसू के फूल का, टेसू के फूल को, फूल का जो रंग निकलता है उस रंग बनाने के लिए टेसू के फूल का उपयोग कर सकते हैं। पांचवा है, गर्मी से परेशान होकर पंखा करने के लिए क्या कर सकते हैं? तो गर्मी के मौस, गर्मी से परेशान होकर पंखा करने के लिए नारियल के पत्ते का इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रश्न छठा है, तुम्हें अगर पेड़ लगाना हो तो कौन सा पेड़ लगाओगे? अब तुम्हें बताना है कि तुम कौन सा पेड़ लगाना चाहोगे, तो तुम वही पेड़ क्यों लगाना चाहोगे? अब तुम्हें यह भी बताना है कि तुम अगर, तुम्हें अगर कोई सा पेड़ लगाना है तो तुम कौन सा लगाओगे और क्यों लगाना चाहते हो? तो उत्तर है, मैं आम, तुम्हें लिखना है कि तुम्हें जो भी, जो भी तुम्हें पेड़ पौधा अच्छा लगता है उसी का, उसी के बारे में लिखना है। तो मैं अपने, मैं मैं, मुझे जो पेड़ पौधा लगाना है उससे मैं लिख रही हूँ, मैं अपने बगीचे में आम का पेड़ लगाऊँगी क्योंकि इसके फल, इसके फल, पत्ते, छाल तथा लकड़ी का लकड़ी का अलग अलग रूपों में प्रयोग किया जा सकता है है ना? प्रश्न सातवां, यहाँ कुछ पत्तियों के बारे में कुछ वाक्य दिए गए हैं। वाक्यों को सही चित्र से मिलाओ। पत्ती पहचान पा रही हो तो उसका नाम भी लिख दो। पहला है क क में लिखना है, क में पूछा गया है कि लंबी पत, लंबी पतली पत्ती जो आगे से नुकीली हो। तो इस पत्ती के बारे में बताना है कि जो लंबी है, पतली है और आगे से नुकीली है, उस पत्ती का नाम क्या है? तो हमें लिखना है कि यह आम की पत्ती है। ख है, ख में पूछा है कि नीचे से गोल आगे जाकर नुकीली हो जाती है, यह कौन सी पत्ती है? तो यह पत्ती है पीपल की पत्ती है, जो आगे से गोल है और आगे जाकर नुकीली हो जाती है, वह कौन सी पत्ती है? तो वह पीपल की पत्ती है। ग है, ग में पूछा गया है जिसके किनारे लहरदार हैं। अब अब हमें पूछा गया है कि जिसके ऐसी कौन सी पत्ती है जिसके किनारे लहरदार हैं, तो हमें बताना है कि वह कौन सा पत्ता है, तो यह केले की पत्ती है। और घ, गोल पत्ती किसकी है? तो गोल पत्ती कमल की है। प्रश्न आठवां, प्रश्न आठवां, इनमें से कौन सी चीज़ किससे बनी है? किताब में इसका उत्तर है कि कौन सी चीज़ किसकी बनी है, तो किताब में कुछ चित्र दिए गए हैं, उन्हें देखकर आपको बताना है कि वह कौन सी चीज़ से बनी है। जैसे कि फ़ोटो देखकर ही या चित्र देखकर आपको बताना है कि वह चीज़ कौन सी किस चीज़ों से बनी है, तो वो रबड़ से पहला है जो रबड़ से, दूसरा है जो नारियल के रेशों से, तीसरा है धागों से या बांस की लकड़ी से, चौथा है बांस की लकड़ी से। प्रश्न नौवां, रबड़ के पेड़ रबड़ के पेड़ की छाल पर चीरा लगाने से दूधिया रस निकलता है। पता करो कि किन पेड़ों या पौधों से पत्ते तोड़ने पर दूधिया रस निकलता है। अब पत्तों को सुखाकर चिपकाओ। पहला है, इस प्रश्न में पहला है कि आपको बताना है कि रबड़ के पेड़ की छाल से जो चीरा लगाने पर दूधिया रस निकलता है, तो अब कौन-कौन से ऐसे पेड़ हैं जिसको चीरा लगाने से या जिसको पत, जिसके पत्ते तोड़ने से या उसकी छालों को चीरने से कौन सा रस निक, कौन सा रस निकलता है। तो क में पूछा गया है जिनसे दूधिया रस निकलता हो। अब ऐसे पत्तों के नाम बताना है जिससे दूधिया रस निकलता है। तो पीपल की टहनियों को काटने से, काटने पर दूध जैसा रस निकलता है, उसे दूधिया रस कहते हैं। ख है जो चिकनी होती हो। अब ऐसी चीज़ बतानी है जो कि पत्ता चिकना होता हो, तो वैसा है जो चिकना है वह केला और मनी प्लांट। तीसरा है जिन पत्तियों की नस उभरी हुई हो, जिसकी नसें दिखती हो, वो है पान और पीपल। इन इन पत्तियों, इन पा, इन पान और पीपल की पत्तियों की नसें उभरी हुई होती है, हमें साफ साफ नजर आती है है ना। इन प्रश्नों का उत्तर छात्र स्वयं करें और पत्तियाँ एकत्र करके अपनी कॉपी में खुद से ही लगाएँ। प्रश्न दसवां, हम दांतों को मंजन से मांजते हैं, इसलिए मंजन को मंजन कहते हैं। अब सोचो और लिखो, इनके नाम क्यों, ये नाम क्यों है। आगे प्रश्न है कि ये जो दातुन है, अब दातुन दातुन का नाम दातुन क्यों है? तो दातुन का नाम दातुन इसलिए है कि इससे दांत साफ होते हैं, इसलिए इसका नाम दातुन है। छलनी, अब छलनी को छलनी क्यों कहते हैं? तो इसका उत्तर है कि इससे चीज़ें छानी जाती है, जैसे तरल पदार्थ जो होते हैं जिसे हम छानते हैं, उसे हम जिसमें छोटे छोटे छेद होते हैं, बारीक छेद होते हैं, इसलिए इसे छलनी कहते हैं। तीसरा है मथनी। मथनी मतलब कि जिससे, इससे दूध दही मथा जाता है या घोटा जाता है, इसलिए इसे, इसका नाम मथनी है। प्रश्न ग्यारह ग्यारहवा, तुलना करो, सही जगह पर राइट का निशान लगाना है। अब यहाँ जोड़ी में है सबसे घना, तो यहाँ नाम दिए हैं जैसे आ, नारियल, आम और केला। तो सबसे घना इन तीनों में से कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा घनी है, कौन सा पेड़ सबसे ज़्यादा घना है, उस पर राइट का निशान लगाना है। तो जैसे नारियल है या आम है या केला है, तो सबसे घना जो है वो आम है, तो आम के यहाँ पर निशान लगाना है। सबसे ऊंचा, तो इन सब में सबसे ऊंचा पेड़ कौन सा है? तो सबसे ऊंचा पेड़ है नारियल का। चढ़ने में सबसे आसान, तो जिन पेड़ों पे हम चढ़ते हैं उनमें सबसे आसान चढ़ने वाला पेड़ कौन सा है, आसान पे जिस पे चढ़ा जा सकता है, तो वो है आम का पेड़। सबसे मोटा तना किसका होता है? तो इन तीनों में से हमें बताना है कि सबसे आसान, सबसे मोटा तना जिसका है वो है आम का। सबसे बड़े पत्ते, तो सबसे बड़े पत्ते किन किन, किस, इन दोनों पे, इन तीनों में से किस किस के पेड़ के पत्ते बड़े हैं? तो एक है नारियल, दूसरा है केला। सबसे मीठा फल नारियल का होता है, आम का होता है या केला? तो सबसे मीठा फल है आम और केला। फल खाना सबसे आसान, फल खाना सबसे आसान कौन सा फल ऐसा है जो सबसे आसानी से खाया जा सकता है? तो वो है नारियल और केला। प्रश्न, नीचे और कुछ फलों के नाम लिखो। अब नीचे और कुछ फलों के नाम लिखना है, जैसे कि गुठली वाले और बिना गुठली वाले। अब हमें जिसमें गुठलियाँ होती हैं उन फलों के नाम लिखना है। तो उन फलों के नाम हैं आम, जामुन, पपीता और आलू बुखारा। और जिन फलों में गुठलियाँ नहीं होती है वो है अंगूर, केला, अनार।
प्रश्न बारहवां, किन फलों को छिलके के साथ नहीं खाया जा, नहीं खा सकते? अब हमें ऐसे फलों के नाम बताना है जिनको छिलकों के साथ नहीं खाया जाता, जैसे कि नारियल है, अनार है, संतरा है, मौसम्बी है, केला, पपीता, आम, तरबूज, खरबूजा आदि फलों को छिलके के साथ नहीं खा सकते हैं। प्रश्न तेरहवां, कौन से फल हर मौसम में मिलते हैं? यहाँ आपको बताना है कि कौन से ऐसे फल हैं जो हर मौसम में मिलते हैं, तो वो हर मौसम में मिलने वाले फल का नाम है केला, मौसम्बी और पपीता। ये सारे प्रश्नोत्तर अपनी फेयर कॉपी में उतार लेना।